Angel One application में डीमेट अकाउंट को open करने के बाद में किस तरीके से हमें एप्लीकेशन में लॉगिन करना है, अकाउंट open होने के बाद में किस तरीके से trading करना है, कैसे पैसे को ऐड करना है, यहाँ पर पूरा मैं प्रोसेस आपको लाइव दिखाने वाला हूँ।
तो सबसे पहले तो आप सभी को Angel One stock demat account की जो एप्लीकेशन है इसको आपको अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर लेना है। एप्लीकेशन को आप फर्स्ट टाइम open करोगे तो कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा जिसमें कि आपको गेट स्टार्टेड के ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पर आप सभी को अपना मोबाइल नंबर फिल करना है जो कि आपने डीमैट अकाउंट जब क्रिएट किया था वो नंबर यहाँ पर फिल करना है और नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब जैसे कि मैंने नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक किया है तो हमारे फ़ोन पर एक ओटीपी को सेंड किया जाएगा, वो ओटीपी आपको यहाँ पर फिल करना है। इसके बाद में हमें नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। पासवर्ड चूज करने के लिए बोला जाता है तो जो भी मर्जी का आप पासवर्ड रखना चाहते हो, यहाँ पर मैं एग्जाम्पल आपको दिखा रहा हूँ और कंफर्म के सेक्शन में रिपीट वही पासवर्ड आपको फिल कर देना है। Then proceed के ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब पासवर्ड सेट होने के बाद में एक एम पिन भी सेट करने के लिए बोला जाता है जो कि आप एप्लीकेशन में कभी भी लॉगिन करोगे तो यहाँ पर आप सभी को वो पिन फिल करना होगा। तो यहाँ पर 4 डिजिट का जो पिन है हम फिल कर देंगे। Then fingerprint का जो ऑप्शन है अगर आपके फोन में होगा तो वो भी आप इनेबल कर सकते हो, जिसमें कि आपको पिन भी बार बार इंटर करने की जरूरत नहीं होगी। और प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो इतना करते ही आप देखोगे कि हम एप्लीकेशन के डैशबोर्ड पर आ चुके हैं। अब यहाँ पर एप्लीकेशन के अंदर लॉगिन होने के बाद में आपका जो डीमैट अकाउंट है वो पूरी तरीके से एक्टिवेट हो चुका है। किसी भी स्टॉक में आप ट्रेड ले सकते हो, कोई भी इन्वेस्टमेंट अगर आपको करना है तो यहाँ से अब आप कर सकते हो। अब यहाँ पर आप देखोगे कि निफ्टी या फिर सेंसेक्स का जो करंट प्राइस है वो यहाँ पर दिखाया गया है। नीचे की तरफ IPO, mutual fund, gold bonds, इसी के साथ में बहुत सारे ट्रेंडिंग जो स्टॉक्स हैं उनके भी यहाँ पर आपको ऑप्शन देखने को मिलते हैं, जो कि आप यहाँ पर किसी भी स्टॉक के बारे में इंफॉर्मेशन ले सकते हो, उसका जो करंट प्राइस है आप देख सकते हो। अब यहाँ पर आपको होम के बगल में ही एक वॉच लिस्ट का ऑप्शन दिया गया है जिसपे कि आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर जितने भी स्टॉक एनएससी या फिर बीएसई के, के अंदर रजिस्टर्ड हैं उन सभी स्टॉक के जो आप सभी को नेम है यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। किसी भी स्टॉक का जो करंट प्राइस है आज के दिन में वो प्रॉफिट में है या नुकसान में है, अगर प्रॉफिट में होगा तो ग्रीन में दिखेगा, अगर नुकसान में होगा तो यहाँ पर आप सभी को रेड कलर से आप सभी को दिखने वाला है। तो यहाँ पर स्टॉक का आप प्राइस देख सकते हो। इसी के साथ में अगर आपको डिटेल इंफॉर्मेशन चाहिए या चार्ट देखना है तो इस स्टॉक के ऑप्शन पे क्लिक करोगे क्लिक करोगे तो आप यहाँ पर देखोगे कि उस स्टॉक का जो करंट प्राइस चल रहा होगा यहाँ पर आपको दिखाया जाता है कितना वॉल्यूम में अभी इस स्टॉक में ट्रेड हो रही है, देख सकते हो। इसी के साथ में अगर आपको इस स्टॉक का चार्ट देखना है तो चार्ट का भी ऑप्शन दिया गया। किसी स्टॉक को अगर आपको बाय करना है, सेल करना है तो डायरेक्टली यहाँ पर ऑप्शन दिए गए हैं। फ्यूचर ऑप्शन में अगर आपको ट्रेड करना है तो उसके भी ऑप्शन यहाँ पर आपको मिल जाते हैं। अब वॉच लिस्ट के बाद में आप सभी के पास में पोर्टफोलियो का भी एक ऑप्शन दिया गया है जिसपे कि आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर आप सभी लोगों ने जितने भी स्टॉक में अभी तक इन्वेस्टमेंट कर रखा होगा उन सभी स्टॉक को आप यहाँ पर देख सकते हो, मॉनिटर कर सकते हो।
जिसमें कि अभी आप देखोगे कि हमारा नया अकाउंट है, पोर्टफोलियो में हमने कोई भी स्टॉक को पहले से ऐड नहीं किया है। तो यहाँ पर बिल्ड पोर्टफोलियो का ऑप्शन दिया गया है जिस पे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर आप स्टॉक इंट्राडे या शॉर्ट टर्म या फिर कमोडिटी या करेंसी में क्या ट्रेड करना चाहते हो, कई सारी कैटेगरीज यहाँ पर दी गई हैं जो कि आप चाहो तो इनकी हेल्प ले सकते हो। बाकी मैं रेकमेंड नहीं करता हूँ। आपको जिस स्टॉक में लगता है कि उसकी ग्रोथ होगी तभी आपको उसमें इन्वेस्ट करना है। जब स्टॉक हम अभी ऐड करेंगे उसके बाद में आपको दिखाऊंगा कि किस तरीके का यहाँ पर आपको सारी इंफॉर्मेशन दिखेगी। अब पोर्टफोलियो के पास ही में आप सभी को ऑर्डर्स का भी एक सेक्शन दिखता है, जिसमें कि जितने भी आपने ऑर्डर्स लगाए होंगे, आपके जितने भी ऑर्डर्स अभी आपने जो प्लेस किए हैं अगर वो फुलफिल नहीं हुए हों तो वो आप सभी को ओपन ऑर्डर्स के सेक्शन में देखने को मिल जाएंगे। जो आप सभी के ऑर्डर्स हैं सक्सेस हो चुके होंगे वो आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। साथ ही में जो भी ऑर्डर्स में आपने इन्वेस्टमेंट किया होगा यहाँ पर उनकी जो पोजीशन है वो आप देख पाओगे। तो यहाँ पर कुछ भी इस अकाउंट पे करने से पहले इस अकाउंट में हमें फंड को ऐड करना होगा, तभी हम कोई भी स्टॉक में ट्रेड कर सकते हैं। तो फंड को ऐड करने के लिए यहाँ पर अकाउंट की जो टैब दी गई है जिस पे आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पर आप देखोगे कि ऐड फंड का जो ऑप्शन है वो आप सभी को दिया गया है, जिसमें कि कभी भी अगर आपको पैसे की ज़रूरत हो, डीमैट अकाउंट में आपका पैसा है तो उसको आप विड्रॉल भी कर सकते हो। स्टॉक में जो भी आप इन्वेस्ट करोगे, स्टॉक को जब सेल करोगे तो यहाँ पर आप सभी का ट्रेडिंग जो बैलेंस है वो आपको दिख जाएगा। तो जैसे कि मैंने ऐड फंड के ऑप्शन पे क्लिक किया है तो अब यहाँ पर ऐड करने के लिए कई सारे ऑप्शन दिखते हैं, जिसमें कि जो भी बैंक अकाउंट की डिटेल्स आपने एंजल वन को दिया था अकाउंट को ओपन करते समय, आप चाहो तो उस बैंक अकाउंट के जरिए पैसे ला सकते हो। साथ ही में कोई अदर बैंक अकाउंट से लाना चाहते हो, नेट बैंकिंग के जरिए पैसे ला सकते हो। गूगल पे, फ़ोन पे, भीम यूपीआई जैसी एप्लीकेशन यूपीआई के जरिए भी पैसे यहाँ पर ऐड किए जा सकते हैं। ऐड करने के लिए रिक्वेस्ट दी है तो गूगल पे एप्लीकेशन देखोगे कि ऑटोमेटिक यहाँ पर ओपन हो चुकी है। यहाँ पर आपको पेमेंट को ऑथेंटिकेट करना है और यहाँ पर आप देखोगे कि हमारा जो पेमेंट है फाइव हंड्रेड रुपीज़ का वो यहाँ पर सक्सेसफुली हो चुका है। जितना भी पैसा हम इन्वेस्ट करेंगे यहाँ पर हमें पूरा ही हिस्ट्री देखने को मिल जाती है। बाकी अभी आप देखोगे कि इन्वेस्टमेंट के सेक्शन में अभी ज़ीरो है। तो चलिए अब हम आपको दिखाते हैं कि कैसे आपको ट्रेड करना है। तो दोबारा से एप्लीकेशन में हम आ जाते हैं। दोबारा से हम आए हैं तो वॉच लिस्ट के सेक्शन में कई सारे स्टॉक्स हमें दिखाए जाते हैं, जिसमें कि हम अभी जैसे कि एसबीआई का स्टॉक देख रहे हैं तो इसका जो प्राइस है काफ़ी ज़्यादा है। हमने अकाउंट पे केवल फाइव हंड्रेड रुपीज़ ही ऐड किए हैं, इसलिए हम यहाँ पर आईटीसी का जो स्टॉक है उसको देखते हैं। तो यहाँ पर इसका जो पैटर्न है हम देख सकते हैं और किसी भी स्टॉक में अगर हमें इन्वेस्ट करना है तो बाय का जो ऑप्शन है इस पर हम क्लिक करेंगे। अब जैसे आप देखोगे कि मैंने क्लिक किया है तो यहाँ पर आपसे पूछा जाता है कि क्या आप इस स्टॉक की डिलीवरी लेने वाले हो या फिर इस स्टॉक को इंट्राडे ट्रेड करने वाले हो, तो यानी कि दिन भर में ही स्टॉक को आप बाय करके सेल कर दोगे, ऐसा कुछ अगर आपका कॉन्सेप्ट है तो आप इस ऑप्शन पे क्लिक करोगे। बाकी अगर आपको स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करना है तो यहाँ पर डिलीवरी का जो ऑप्शन है इस ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पर जितने भी स्टॉक की क्वांटिटी आपको परचेज करनी है वो क्वांटिटी आप सभी को यहाँ पर फिल करना है। इसके बाद में यहाँ पर उस स्टॉक का जो प्राइस है वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। इस स्टॉक को जो करंट मार्केट प्राइस है उस पर ही लगाना चाहते हो, देखोगे कि ऑटोमेटिक अपडेट होता चला जाता है। उस रेट पर ही स्टॉक को परचेज करना चाहते हो तो मार्केट का जो ऑप्शन है वो आप सेट करोगे, या फिर इस स्टॉक को आप अपने अकॉर्डिंग चाहते हो कि इस प्राइस पे जब आएगा तभी हम परचेज करेंगे, तो यहाँ पर लिमिट का जो ऑप्शन है उस ऑप्शन पे आपको क्लिक करना होगा। मार्केट रेट पर ही ऑर्डर लगाना चाहता हूँ तो यहाँ पर मैं कंफर्म के ऑप्शन पे क्लिक करूँगा और अब जाकर के हम ऑर्डर्स के सेक्शन में आकर के देखेंगे तो यहाँ पर आप देखोगे कि हमारा एक ऑर्डर अभी जो हमने जस्ट प्लेस किया, आईटीसी का केवल एक स्टॉक परचेज किया है वो यहाँ पर प्लेस हो चुका है। करंट इसका अब जो प्राइस है आप देख सकते हो माइनस टेन पैसे मेरा अभी नुकसान दिखा रहा है जस्ट। जैसे जैसे प्राइस बढ़ेगा आप मॉनिटर कर सकते हो। बाकी आपके जितने भी स्टॉक इन्वेस्ट आपने कर रखा होगा पोर्टफोलियो के सेक्शन में आप सभी को सारे के सारे स्टॉक देखने को मिल जाएंगे। अब यहाँ पर एक स्टॉक में तो हमने इन्वेस्टमेंट कर ही रखा है, दूसरा स्टॉक मैं आपको दिखाता हूँ कैसे इसमें इन्वेस्ट करना है। तो यहाँ पर जैसे कि ट्रेडिंग एक पेपर कंपनी है, इसमें हम इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो यहाँ पर इसका जो करंट प्राइस है हम देख देख सकते हैं क्लिक करके। बाकी इसका जो चार्ट है, चार्ट के ऑप्शन पे क्लिक करके आप देख सकते हो। और यहाँ पर अगर आप इस स्टॉक पे इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो तो बाय के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। डिलीवरी के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, कितनी क्वांटिटी चाहिए दो हम फिल कर देते हैं। इसके बाद में प्राइस, तो यहाँ पर जैसे कि पहले तो मैंने आपको ऑर्डर प्लेस करके दिखाया था मार्केट प्राइस पे, अब आपको मैं लिमिट सेट करके दिखाता हूँ तो वो जो ऑर्डर है कैसे आ, सेट किया जाएगा। तो लिमिट के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है, जिस प्राइस पे आप बाय करना चाहते हो यहाँ पर फिल कर देना है। देन आपको कंफर्म के ऑप्शन पे क्लिक करना है और इसके बाद में आप ऑर्डर में रिडायरेक्ट हो जाओगे। और यहाँ पर आप देखोगे कि ट्रेडेंट के जो स्टॉक हैं वो भी यहाँ पर दो हमारे प्लेस हो चुके हैं, इसका जो ऑर्डर है वो लग चुका है। हमारे पोर्टफोलियो में जो स्टॉक हैं वो आ चुके हैं। अब यहाँ पर हमारा पोर्टफोलियो में देखोगे कि जो भी प्रॉफिट हो रहा होगा इस स्टॉक के जरिए वो यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। कभी भी आप दोबारा से आकर के देख सकते हो। कोई भी ओपन ऑर्डर होगा, जैसे कि वो ऑर्डर आपने लगाया उसका रेट अभी तक उस रेट पे नहीं आया जिस रेट पे आप परचेस करना चाहते हो, तो ओपन ऑर्डर्स के सेक्शन में देखने को मिल जाएगा। बाकी यहाँ पर अकाउंट के सेक्शन में आओगे तो अब आप देखोगे कि इन्वेस्टमेंट के बाद में हमारा जो ट्रेडिंग बैलेंस बचा है वो फिफ्टी वन रुपीज़ यहाँ पर बैलेंस बचा हुआ है। बाकी का नीचे की तरफ आप देखोगे कि कितना पैसा हमने यूटिलाइज कर लिया है, यूज कर लिया है, तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पर आप जितने भी स्टॉक आप सभी के ऐड हैं, इन स्टॉक में से कभी भी किसी भी स्टॉक को अगर आपको सेल करना है तो कैसे सेल करना है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो जैसे कि ट्रेडेंट का जो हमने स्टॉक परचेस किया है, चलिए हम एक स्टॉक इसका सेल करके आपको दिखाते हैं।
तो ये डेमो अकाउंट है, मेरे मेन अकाउंट में तो बहुत ही ज़्यादा स्टॉक मैंने इन्वेस्ट कर रखे हैं, केवल आपको दिखाने के लिए मैंने ऐसा किया हुआ है। तो यहाँ पर हम सेल के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो अगेन आप सभी के सामने ऑप्शन आता है कि ये स्टॉक आप कहाँ से सेल करने वाले हो। तो सेल में हम अगर पहले से डिलीवरी ले रखे हैं या फिर इंट्राडे ही ट्रेड हम कर रहे हैं तो आप सेलेक्ट कर लोगे। तो यहाँ पर जितनी भी क्वांटिटी हमारे पोर्टफोलियो में ऐड है उतनी क्वांटिटी हम यहाँ पर फिल करेंगे। तो जैसे कि हम एक ही फिल करने वाले हैं और इस स्टॉक को हम किस प्राइस पर सेल करना चाहते हैं, तो लिमिट कोई सेट करना चाहते हो कि भाई अगर जैसे स्टॉक का जो प्राइस है थर्टी फाइव रुपीज़ आ जाएगा तभी हम सेल करेंगे, तो आप अपने अकॉर्डिंग कर सकते हो। बाकी अगर आप मार्केट प्राइस पे करना चाहते हो, जो भी चल रहा भाई बेच लो, तो वो आप यहाँ पर कर सकते हो। बाकी स्टॉप लॉस वगैरह कैसे लगाया जाता है वो हम आगे आपको एक्सप्लेन करेंगे। बेसिक आपको trading में बता देता हूँ कैसे करना है। तो जैसे कि हम बत्तीस रुपये में ये जो ऑर्डर है सेल करना चाहते हैं, इस ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर आप देखोगे कि ये जो ऑर्डर है वो ओपन ऑर्डर्स के सेक्शन में आ चुका है, क्योंकि यहाँ पर मैंने अपने अकॉर्डिंग प्राइस को सेट किया था कि मार्केट अगर इस रेट पे जाए तभी हमारा जो ऑर्डर है वो फुलफिल हो। तो इस तरीके से मैंने समझाने के लिए आपको किया है। अभी ये जो ऑर्डर है ये पेंडिंग में है और करंट जो ट्रेडिंग प्राइस है आप क्लिक करके देख सकते हो क्या इसका प्राइस चल रहा है। बाकी एडिट ऑर्डर का भी ऑप्शन मिलता है, कभी भी इसकी जो है प्राइस को आप एडिट कर सकते हो। दोबारा से आप देखोगे मैंने क्लिक किया है तो यहाँ पर लिमिट पे ये जो ऑर्डर है एक्सिक्यूट नहीं हुआ था, तो फिर से मैं एडिट करता हूँ करंट प्राइस पे और ठीक है अपडेट मैंने कर दिया है। तो अब आप देखोगे कि एक जो स्टॉक है मेरा सेल हो चुका है। अभी ट्रेडिंग के जो स्टॉक है दो मेरे अकाउंट में दिख रहे थे, अब आप देखोगे कि एक स्टॉक यहाँ पर आपको शो हो रहा है।
तो आशा करता हूँ आज का video है आप सभी को काफ़ी पसंद आया होगा, और video पसंद आया तो इसे लाइक करिएगा, अपने और भी फ्रेंड और फैमिली में शेयर करिएगा, और इसी तरीके के और भी इंटरेस्टिंग video देखने के लिए चैनल पे अगर आप नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करना। और हम मिलते हैं अपने नए video में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।